Welcome everyone, welcome to my YouTube channel Zero Association. तो जैसा कि मुझसे मेरी क्लास में भी और ऑनलाइन क्लास में भी बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं, मुझे भी ये प्रॉब्लम आती थी और शायद आपको भी ये 100% प्रॉब्लम आती होगी कि जब भी आप पढ़ने बैठते होगे तो आपको नींद आने लगती होगी। इस प्रॉब्लम का एक बहुत ही सिंपल और साइंटिफिक सॉल्यूशन है, कोई ज्ञान की बात नहीं है, ठीक है? तो जो साइंटिफिक सॉल्यूशन है मैं वो बताऊँगा। पहले उस प्रॉब्लम को डिस्कस करते हैं, उसी में आपको खुद ही सॉल्यूशन दिखने लगेगा। तो जब भी हम पढ़ने बैठते हैं तो सबसे पहली गलती हमारी ये होती है लेट के पढ़ना। लेट के बिल्कुल नहीं पढ़ना, उसका रीज़न मैं बता देता हूँ, क्योंकि हमें नींद आने का सबसे बड़ा कारण ये है कि जब भी हम बैठते हैं पढ़ने तो हम बहुत रिलैक्स होकर बैठते हैं। बॉडी जैसे ही रिलैक्सिंग पोजीशन में जाती है, तुरंत माइंड को ये सिग्नल जाता है कि भाई साहब अब सोने का समय आ गया, मस्त, ठीक है। हम सोने समय क्या करते हैं, अपनी बॉडी को सीधा रिलैक्स पोजीशन में भेजते हैं और हमको नींद आना स्टार्ट हो जाती है। यही रीज़न होता है। अब हम क्या करते हैं, जब हम पढ़ने बैठते हैं तो एक टेबल पे हम बैठते हैं और पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जब हम पढ़ना स्टार्ट कर रहे होते हैं तो हम क्या, या तो कोई चेयर होती है जिसमें पीछे हम ऐसे टिक के बैठ जाते हैं, या फिर हम बहुत ऐसे डल होकर नीचे झुक के बैठते हैं। यही कुछ रीज़न होते हैं नींद आने के। हमारी बॉडी को, हमारे बॉडी में lactic acid प्रोड्यूस होना शुरू हो जाता है जैसे ही हम रिलैक्सिंग पोजीशन में आते हैं, और जैसे ही lactic acid प्रोड्यूस होता है, lactic acid oxygen खींचना स्टार्ट करता है बॉडी का। और इसी वजह से आपने देखा होगा, आह, मुंह फैलाने का मतलब क्या है, आप बहुत सारी oxygen और खींचने की कोशिश कर रहे हो जो आप नहीं खींच पा रहे हो नाक से। तो ये होता है हमारे यहाँ और हमको नींद आने लगती है। और दूसरे कारण क्या होता है, हम क्या करते हैं, कोई भी बुक्स बहुत पास रख के पढ़ते हैं, या फिर हम ऐसे करके लेट जाते हैं अपने इस पे कंधे पर, और सामने हमारे बुक होती है बहुत पास, तो हमारी जो आंखों की पुतली होती है वो सिकुड़ती है, और यही इंडिकेशन होता है कि भाई साहब सोने का समय आ गया है, तो बॉडी तुरंत सोने लगती है। इसका सॉल्यूशन क्या है, सीधे बैठिए, कमर सीधी करके बैठिए। इसमें क्या होगा, जैसे ही आप कमर सीधी करके बैठेंगे तो आपको एक एफर्ट डालना पड़ेगा कमर सीधी रखने के लिए। जैसे ही आप नीचे आएंगे फिर आपको याद रहेगा, तो फिर आप सीधी करेंगे। तो जैसे ही बॉडी एफर्ट डालेगी बार बार, तो उसको ये सिग्नल ही नहीं जा पाएगा कि नींद आने वाली है या फिर बॉडी रिलैक्सिंग पोजीशन में। दूसरा, पानी पीते रहिए, पानी की बॉटल पास में रखिए, पानी पीते रहिए। थोड़ा पोजीशन बदलिए, कभी पालथी मारकर बैठ गए चेयर में, या फिर कभी एक पैर ऊपर करके बैठ गए, कभी दूसरा पैर ऊपर करके बैठ गए, ऐसा पोजीशन बार बार शिफ्ट करिए, ठीक है। कभी इधर कभी ऐसे घूम के थोड़ा कमर सीधी कर लिया। 45 मिनट के बाद एक छोटा सा ब्रेक लीजिए, गाना अगर आप कोई सुनते हो तो गाना सुन लीजिए, थोड़ा सा टहल लीजिए, फिर आकर बैठ गए। टहलने का मतलब ये नहीं मार्केट चले गए, ठीक है, लंबा ब्रेक नहीं, 5 मिनट का ब्रेक लीजिए, ठीक है। तो ये छोटे छोटे चीज़ों से आपको समझ में आएगा। दूसरा, कभी भी बॉडी को ये बिल्कुल फील मत होने दीजिए कि रिलैक्सिंग पोजीशन में आ गई। सबसे बड़ी इसमें चुनौती आती है हमारी नींद। हमारी नींद पूरी नहीं होती है और आपको लगता है कि यार मैं तो सब सही कर रहा हूँ।
सात से आठ घंटे की मिनिमम नींद लीजिए, ठीक है। इस पे बहुत सारी साइंटिफिक स्टडीज़ हुई हैं कि क्यों नींद ज़रूरी है। तो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है हमारी नींद, ठीक है। और आप लोग सबसे ज़्यादा जो कटौती करती हो नींद में ही करते हो, और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो कोशिश करिए कि बॉडी को रिलैक्सिंग पोजीशन में ना रखें। अगर आप बोलोगे, कमेंट करोगे तो मैं जो नींद की प्रॉब्लम है उसको भी कैसे ओवरकम कर सकते हैं उस पर भी मैं वीडियोस बना दूंगा। तो बट ट्राई करिए कि अपने आप को बिल्कुल जागृत अवस्था में रखिए। जागृत अवस्था का मतलब थोड़ा एक्टिव रहने की कोशिश करिए, और मतलब चीज़ें आंखें खुली रहें, पानी पीते रहो। मुंह धोने के लिए क्यों बोला जाता है, थोड़ा टहल लोगे, पानी बॉडी आराम से थोड़ा चिल हो जाए, ठंडा पानी पीजिए, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। मतलब बॉडी को रिलैक्स नहीं होने देना है कि ऐसे पड़े हैं। आप देखे होगे कि आप चुपचाप ऐसे बैठे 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 नींद आने लगती है। उसका रीज़न यही है कि जैसे ही हमको समझ में आता है, हमारी दिमाग को सिग्नल जाता है कि बॉडी रिलैक्स है भाई, सोना है, बस वही होता है। तो I think समझ में आ गया होगा आपको कि क्या प्रॉब्लम है और सॉल्यूशन कहाँ पर है। तो बहुत ज़्यादा मैं नहीं बताऊंगा, कोई दूध पीते दूध पीते बच्चे नहीं हो आपकी, एक एक चीज़ आपको बताई जाए, इतने में आपको समझ में आ जाना चाहिए प्रॉब्लम कहाँ पर है और आप सॉल्यूशन कहाँ है खुद ही ढूंढिए, ठीक है। तो so good bye, take care. किसी और टॉपिक के बारे में आपको समझना हो, पूछना हो, आप बिल्कुल कमेंट करके बताइए, मैं उस पर कोशिश करूंगा साइंटिफिकली स्टडी करके क्या स्टडीज़ हुई हैं, कैसे हम उसको टैकल कर सकते हैं। So good bye, take care.